हेलो प्रेंट्स आप सभी का मेरे चैनल का स्वागत है आज मैं आपके लिए व्रत की रैसेती लाई है आलू लच्छा चूड़ा की रैसेती आप इसे बहुत ही जल्दी कम समय में धटपट बढ़ा के तैयार कर सकते हैं बिल्कुल मार्केट की तरह ही ये आलू लच्छे का च पूट रहा है कितना क्रिस्पी और कुरकुरा बना है इसी तरह आप इस चूड़े को एक बार बनाते ट्रैस जरूर कीजिएगा और रेसेपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए हम इस चूड़ा को बनाना शुरू करते हैं आलू लच्छा बनाने के लिए मैंने ये 500 грाम आलू लिये हैं इसके लिए आप इस तरह से बड़े वाले आलू ले जिस से हमें इसे ग्रेट करने में आसानी होती है जोटे चोटे जोटे आलू होसे लच्छे भी अच्छे नहीं आएंगे और उसे हम ग्रेट नहीं कर पाए इसके लिए बड़े साइज के ही आलू ले आलू को मैंने साफ धो लिया है तब से पहले इन आलू को हम चील लेंगे आलूओं को छील के हम तुरंती पानी में डालेंगे जिससे आलू काले ना पड़े तो हम इसी तरह से सभी आलूओं को छील के पानी में डाल देंगे तो ये देखे मैंने सभी आलूओं को छील के पानी में डाल दिया है अब इसे हम थोड़ी देर के लिए रखते हैं साइड में और लेंगे एक थाली और इस तरह का एक ग्रेटर इसमें हम बड़े छेद वाला ग्रेटर का इस्तमाल करेंगे इसमें तीन तरह के छेद हैं एक सबसे बारी और एक सबसे बड़ा और ये मीडियम तो मैं इस मीडियम साइज के ग्रेटर से आलू को ग्रेट करूँगी आलू को हमें इस तरह से पकड़ना है आड़ा आलू को हमें आड़ा पकड़ना है इस तरह से हमें खड़े नहीं कीशना है इसे इस तरह से आड़ा पकड़के कीशना है ऐसे तो ये देखे इस तरह से इसके बड़े बड़े लच्छे आएंगे लंबे लंबे अब हम इन लच्छों को इस तरह पानी में डालते जाएंगे जिससे ये लच्छे भी काले ना पड़े तो चलिए हम सारे आलू को इसी तरह से ग्रेट करके ले लेंगे तो ये देखे मैंने सारे आलू को ग्रेट कर लिया है और इस तरह से इसे पानी में डाल दिया है पानी में डालने से आलू के लच्चे काले नहीं पड़ते और इसमें जिसना भी स्टार्च होता है वो निकल जाता है तो ये देखिए कैसे लाल-लाल सा पानी हो गया है तो चलिए हम इसे 2-3 बार साफ पानी से धोके ले लेते हैं तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने आलू के लच्चो को 3-4 बार पानी से अच्छे से धो लिया है इसमें जितना भी स्टार्स था वो निकल गया है और लच्चे बिलकुल अलग-अलग हो गया है आप देख सकते हैं कितने अच्छे साफ अलग-अलग लच्चे बिलकुल दिख रहे हमें तो हमें इसी तरह से बड़े-बड़े लच्चो में आलू को ग्रेट करना है चार से पांच बार इसे पानी से धोना है और मैंने इसे इस तरह से चन्नी में रख दिया है जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा तो थोड़ी देर के लिए हम इसे पांच से दस मिनट इसी तरह छोड़ देते हैं पूरा पानी निकल जाने देते हैं तो चलिए इसे 10 मिनट हो गए हैं इस तरह से हमें छन्नी पे रखे हुए इसमें से जितना भी एक्स्रा पानी था वो निकल गया है तो अब हम इसे चलते हैं यह देखिए मैंने टेबल पे एक सूती कपड़े को बिचा लिया है अब हमने इसमें से पानी निकालके अलग कर लि फैला देंगे थोड़ से अलग-अलग ही हमें रखना है ये देखिए मैंने आलू के लच्छो को इस तरह से फैला दिया है और इसे थोड़ी देर के लिए हम पंक्खे की हवे में छोड़ देंगे जिससे इसमें जो भी मौश्चर होगा वो जल्दी से सूख जाएगा इस तरह से आप एक-एक टिप को फॉलो करते हुए आलू लच्छा बनाएंगे तो बिल्कुल मार्केट की तरह ही आलू लच्छा बनके तयार होगा वो भी बहुती जल्दी कम समय में और बहुती क्रिस्पी बनेगा आपको इसका रिजल्ट पता चल जाएगा जब आप एक बार इस तरह से आलू लच्छा बना के ट्राय करेंगे तो ये देखे मैंने सभी लच्छो को इस तरह से थोड़ी-थोड़ी दूरी पैसे फैला दिया है और पंके की हवा में अब इसे हम 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं तो ये देखे मैंने इसे 15 मिनट के लिए पंके की हवा में छोड़ा था अब इसमें से पानी ये देखे मौश्चर हाथ में बिल्कुल भी नहीं लग रहा है हलके हलके सूख गए हैं ये सारे लच्छे तो मैंने इसे एक जगा इकठा कर लिया है अब चलिए इसे हम प्राइ कर लेते हैं तेल को मैंने गरम कर लिया है ये मैंने मूंख फली का तेल लिया है ये रेसेपी मैं वरत के लिए बना रही हूँ साफुरत में जो तेल इस्तिमाल करते हैं उसका यूज़ करें ये देखे मैंने एक लच्छा डाल के देखा है इसे बबल साने लगे तेल अच्छे से गरम हो गया है अब थोड़े थोड़े लच्छे इसमें डालेंगे ये देखे तेल में डालते ही इसका कलर चेंज हो गया लोड़ी देर के बाद अब इसे हम हिलाएंगे यह देखे फ्राय करते करते इसमें से अब जाग आना जाग निकलना बंद हो गया है इसका मतलब है लच्चे अब अच्छे से फ्राय हो गया है आप देख सकते हैं बिल्कुल भी जाग नहीं आ रहा है और लच्चो का कलर भी अब चेंज हो गया है तो चलिए अब इन लच्छों को हम निकाल लेते हैं ये देखे इस तरह से हमारा ये एक बेच प्राय हो गया है इसे अब प्लेट में निकाल लेते हैं ये देखे अब इसी तरह से हम दूसरा बेच भी प्राय कर लेंगे ये देखे जैसे ही डाल रहे है तो जाग आता है हाथों को बचाते हुए डाले इसी तरह से हम सारे लच्छों को फ्राय करके निकाल लेंगे तो अब हम थोड़े से मुनफली के दाने इसे भी फ्राय कर लेंगे ये देखें मुमफली को भी फ्राय कर लिया है ये फ्राय हो गए है इसे भी हम निकाल लेते हैं और इसी प्लेट पे जिस पे हमने ये लच्छे फ्राय करके रखें उसी पे डाल लेते हैं और अभी इसे रखते हैं साइड में और अब उसी पढ़ाई में हम ये हरी में फ्राय कर लेंगे ये देखें मैंने हरी में इसको भी फ्राय करके दे लिया है अब इसे भी इसे के उपर डाल देते हैं अगर आप कड़ी पत्ता खाते हैं वरत में तो कड़ी पत्ता भी फ्राय क करके इसमें डाल सकते हैं हमने सारी चीजे फ्राय करके ले लिए अब इसमें हम कुछ मसाले अड़ कर लेते हैं अगर आप लाल मेच वरत में नहीं खाते हैं तो इसे skip कर सकते हैं इसमें एक चोथाई चममच में लालमिच का पाउडर ले रही हूं कि कश्मीरी लालमिच है तिर्फ कलर के लिए और एक चोथाई चममच जीरे का पाउडर ये भुने हुए जीरे का पाउडर है और एक चोथाई चमशी काली मेच का पाउडर स्वात के अनुसार नमक डालेंगे ये मैं व्रत वाला सेंधा नमक का यूज़ कर रही हूँ और अब डालेंगे आधा चमश, पीसी हुई चीनी, पाउडर शुगर इससे बहुत अच्छा तेज़ आता है इसमें तो चलिए अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस तरह से आप एक बार व्रत वाला चूड़ा आलू लच्छे का चूड़ा बना के जरूर ट्राई की लिएगा बहुत टेस्टी लगता है एक बार आप इस तरह से इस चूड़े को बना लेंगे तो मार्केट से कभी नहीं लाएंगे और हर बार घर में बनाएंगी बहुत ही कम समय में बनके तयार हो जाता है ये देखें मैंने सारी चीज़ों को इसमें मिक्स कर लिया है इस तरह से हमारा ये व्रत वाला चूड़ा बनके तयार हो गया है और रेसेपी पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताईए तो चलिए हम फिर मिलेंगे एक और नई रेसेपी के साथ अगले वीडियो में